Good evening and welcome to Money Guru. मैं हूं स्वाति रायना और हर बुधवार की तरह आज मनी गुरु में हम बात करेंगे इंश्योरेंस की। इंश्योरेंस से रिलेटेड कई दर्शकों के सवाल हमारे पास आते हैं और खास तौर पर फोकस हमारा किन किन पॉइंट्स पर आज रहने वाला है मनी गुरु इंश्योरेंस स्पेशल में, ये हम आपको बताते हैं। शुरुआत में ही फैमिली फ्लोटर हेल्थ इंश्योरेंस के ऑप्शंस क्या है। अगर अब तक आपने फैमिली फ्लोटर हेल्थ इंश्योरेंस नहीं लिया है तो कैसे लें, क्या इसके फायदे हैं, ये हम जानेंगे। इसके अलावा एक करोड़ का टर्म प्लान अगर लेना है तो क्या किया जाए, कितना प्रीमियम आपको देना पड़ सकता है और कितनी जल्दी शुरुआत करें तो बेहतर हो, और अधिक उम्र में इंश्योरेंस के क्या ऑप्शंस बच जाते हैं, इस पर भी चर्चा हम करेंगे। और इंश्योरेंस से रिलेटेड तमाम दर्शकों के सवाल के जवाब देने के लिए हमारे साथ आज हैं certified financial planner Poonam Rungta. Poonam, स्वागत है आपका मनी गुरु में, कैसे हैं आप?
Thank you Swati, I am very fine, how are you?
हम भी बहुत अच्छे हैं पूनम। दर्शकों ने काफी सवाल हमें भेजे हैं इंश्योरेंस से रिलेटेड और उन्हीं सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। पहले दर्शक इस वक्त हमारे साथ मध्य प्रदेश से रामकिशोर जी जुड़ गए हैं। रामकिशोर जी, आपका बहुत स्वागत है मनी गुरु में, कैसे हैं आप? और इंश्योरेंस रिलेटेड आपने हमें एक सवाल भेजा और आप एक टर्म प्लान के बारे में जानना चाह रहे हैं। सबसे पहले बहुत अच्छी बात है कि आपने टर्म प्लान के बारे में सोचा है, अपने बारे में कुछ बताइए और अब तक कोई इंश्योरेंस प्लान आपने ले रखा है कि पहली बार कोई टर्म प्लान लेने जा रहे हैं?
नहीं, हम लोग एल आई सी का जीवन आनंद ले रखा है और मनी बैक पॉलिसी है।
जी,
टर्म प्लान कोई इंश्योरेंस नहीं है। लाइफ इंश्योरेंस था उसका रिलायंस का, जो वो मार्केट कैपिटल के हिसाब से था, उसको बंद कर दिए वो बेसिक।
ऑलराइट
अब टर्म प्लान सोचे थे जो मेरा और मिसेस का दोनों का पचास पचास लाख रुपए का लेने का प्लानिंग था, तो वो समझना था उसमें जो कितना उसका ऑनलाइन लेते हैं तो प्रीमियम भरना पड़ेगा। बेसिक चाहिए, जितने साल का लेंगे, तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल, उस उतने साल भरेंगे उसको।
जी, तो बहुत ही बेसिकली ये एक इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं टर्म प्लान के बारे में।
वो।
पूनम, इनकी उम्र चालीस साल है, ऑलरेडी एल आई सी का जीवन आनंद प्लान इन्होंने ले रखा है। अब इन्होंने सोचा है कि क्यों ना एक टर्म प्लान लिया जाए। पहले जीवन का ये पड़ाव, मतलब ये जो उम्र का पड़ाव है, इनको अपने और अपनी वाइफ के लिए पचास पचास लाख का टर्म प्लान चाहिए और खासतौर पर ऑनलाइन टर्म प्लान के बारे में सोच रहे हैं। तो बताइए कैसा इनका ये आइडिया है?
देखिए, जो टर्म प्लान का पर्टिकुलर टाइप ऑफ इंश्योरेंस है, this is the actual insurance. मतलब जो इंश्योरेंस की परिभाषा है वो टर्म प्लान ही है, यानी कि रिस्क कवर, कि अगर आप ना रहे तो ऐसे सिचुएशन में आपकी फैमिली को आपकी रिटायरमेंट तक की एज के लिए फैमिली का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में फ़र्क ना आए और उनका देख रेख फाइनेंशियली बहुत अच्छे से हो सके। तो ये टर्म इंश्योरेंस की जो परिभाषा है इसको फुलफिल करने के लिए हर इंसान को जब वो कमाई करने लगता है उस दिन से शुरू करनी चाहिए, क्योंकि उसकी एक फाइनेंशियल वैल्यू बनती है। जैसे मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगी, जैसे जिस दिन आप कार खरीदते हैं तो कार की फाइनेंशियल वैल्यू जितनी है उतनी वैल्यू का आप इंश्योरेंस खरीदते हैं। इन the same way जिस दिन आप कमाने लगते हैं उस दिन आपकी फाइनेंशियल वैल्यू बननी शुरू हो जाती है, तो उस वैल्यू के हिसाब से आप टर्म प्लान लेते जाएं और उसको साल दर साल जैसे आपकी वैल्यू बढ़ेगी उसे आप इंक्रीज़ करते जाएं और थर्टी फाइव की एज तक ये प्रक्रिया ख़त्म हो जानी चाहिए, क्योंकि उसके बाद जो प्रीमियम्स हैं वो बढ़ जाते हैं और कोई भी टर्म प्लान लेने के जो रूल्स हैं वो थोड़े से स्ट्रिक्ट है। आपको दो क्राइटेरिया फुलफिल करनी पड़ती है। एक तो आपकी फाइनेंशियल कि आप कितना कमाते हैं, जि, जितनी आपकी कमाई होती है उस हिसाब से टर्म प्लान का कवर कंपनी नक्की करती है जब आप प्रपोज करते हैं इंश्योरेंस के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल आपको पचास लाख की इंश्योरेंस अगर चाहिए तो कम से कम आपकी सालाना आय पाँच लाख होनी चाहिए, क्योंकि ten times of your annual income आपको मिल सकता है इंश्योरेंस। अगर कम उम्र के लोग हैं, जैसे कि अगर थर्टी ईयर्स आपकी एज है तो आपको eighteen times of your annual income भी इंश्योरेंस मिलती है। और साथ ही दूसरा क्राइटेरिया होता है मेडिकल अंडरराइटिंग, यानी आपकी जो मौजूदा हेल्थ है, uh, यानी कोई आपको अगर कोई रोग है या कोई इस तरीके का ऑपरेशन हुआ है या लाइफ थ्रेटनिंग कोई डिजीज़ है, अगर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बात अगर इसमें सामने आ जाती है तो उस हिसाब से इंश्योरेंस कंपनी आपका प्रपोजल एक्सेप्ट या रिजेक्ट करती है या लोडिंग के साथ स्वीकार करती है। तो ये दोनों पैरामीटर ज़रा पहले ध्यान से देख लें और उसके बाद आप कंपनी को प्रपोजल भेजें। साथ ही जो आप अपनी वाइफ का करना चाहते हैं टर्म इंश्योरेंस, तो आप देख लें कि उसकी फाइनेंशियल वैल्यू कितनी है, यानी वो घर की कमाई में कितनी हिस्सेदार है।
जी।
अगर वो वर्किंग वुमेन है तो उनकी इनकम देखते हुए आप टर्म इंश्योरेंस लें, अदरवाइज उनकी इंश्योरेंस ना लेते हुए आप खुद की जो ब्रेड अर्निंग, घर के जो मुखिया हैं जो कमाई करते हैं उनकी इंश्योरेंस लें तो बेहतर होगा।
हाँ पूनम, यही सवाल एक्चुअली मैं आपसे जानना चाहती थी, क्योंकि अपनी वाइफ के लिए भी टर्म प्लान लेना चाह रहे हैं तो क्या ये बहुत जरूरी हो जाता है कि वाइफ के लिए ले, जिसका आंसर आपने दिया कि जो मेन अर्निंग मेंबर है उसके लिए, यानी आपके लिए रामकिशोर जी, आप अपने लिए एक अच्छा सा टर्म प्लान ले सकते हैं। और आपने खासतौर पर क्योंकि ऑनलाइन टर्म प्लान का जिक्र किया है तो पूनम, इसलिए मैं आपसे जानना चाहूंगी एक ऑफलाइन प्लान या फिर एक ऑनलाइन प्लान, इन दोनों में एक अंतर क्या होता है और बेनिफिट ऑनलाइन टर्म प्लान में ज्यादा कैसे होता है?
देखिए, ऑनलाइन और ऑफलाइन जो प्लान्स है, any plan for that matter, चाहे वो टर्म हो या कन्वेंशनल प्लान हो, उसका एक ही बेसिक फ़ायदा है, वो है उसके प्रीमियम की राशि। Uh, क्योंकि ऑफलाइन और ऑनलाइन के बीच में एक फ़र्क है, वो है एजेंट का। बीच में एजेंट ना होने से uh, उसका प्रीमियम कम होता है ऑनलाइन का, इसलिए लोग उसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड रहते हैं कि हम कम से कम पच्चीस से तीस परसेंट अपना प्रीमियम की राशि बचा लेंगे। तो यहाँ मैं ये स्पेशली सबके लिए ये कहना चाहूँगी कि जिनके family members fully computerise, techno savvy नहीं है, यानी टेक्नोलॉजी से पूरी तरह पढ़े लिखे नहीं हैं, तो ऑनलाइन की बात ना सोचे प्रीमियम बचाने के लिए, क्योंकि जब कभी क्लेम आएगा तब बीच में एजेंट ना होने से फैमिली मेम्बर्स को उस क्लेम सेटलमेंट में दिक्कतें आ सकती है, क्योंकि उसमें आपको खुद भागा दौड़ी करनी पड़ती है। और आप एक रियल पिक्चर अपनी लाइफ का सोचें तो एक ये पिक्चर सामने आता है कि जब घर का मेंबर को कुछ हो जाता है, आजकल हम न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं और पीछे सिर्फ एक वाइफ और एक बच्ची बचती है, तो वो लोग शोक मनाएंगे जाने वाले का, या परिस्थिति का सामना करेंगे, या जाके इंश्योरेंस कंपनी में अपने पेपर्स पुटअप करेंगे।
जी
तो अगर आप टेक्नोलॉजिकली सैवी नहीं हो तो मैं ऑनलाइन बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूँगी। और हाँ, अगर आपके पढ़े लिखे घर में ऐसे लोग हैं जो हैंडल कर सकते हैं सिचुएशन, तो आप ऑनलाइन का फ़ायदा ज़रूर उठा सकते हैं।
जी, और बहुत क्विकली पूनम, बस इसी केस से रिलेटेड है कि अगर इनकी वाइफ भी जैसे वर्किंग है और वेल टू do है, तो हस्बैंड और वाइफ दोनों अगर टर्म प्लान ले तो वो एक अच्छा ऑप्शन है, advice है।
Anybody earning, यानी anybody having a financial value should buy a term plan if you are contributing to the expenses of the family. और आप किसी भी तरह घर की लायबिलिटी उठा रहे हैं तो टर्म प्लान बिल्कुल लेना चाहिए, वर्किंग वुमेन को भी लेना चाहिए। और अदरवाइज़ uh, अगर आप हाउसवाइफ हैं और आप uh, घर के इनकम में कंट्रीब्यूट नहीं करते तो आपके लिए टर्म प्लान लेना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है।
All right.